नमस्कार, मैं प्रशांत कनौजिया, The Wire हिंदी के फेसबुक लाइव में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ खास मेहमान हैं वायर उर्दू के एडिटर महताब आलम और वायर के डेप्यूटी एडिटर अजय आशीर्वाद। हम इनसे बात करेंगे Kasganj की हिंसा को लेकर। ये दोनों Kasganj गए हुए थे और वहाँ ज़मीनी हकीकत क्या है और दंगे के बाद शहर के कैसे हालात हैं। दो समुदाय के बीच में 26 जनवरी को जो हिंसा हुई थी उसमें चंदन गुप्ता नाम के एक युवक की मौत हो गई थी, लेकिन उसके बाद तमाम तरीके के सोशल मीडिया पर अफवाहें हैं और ज़मीनी हकीकत क्या है हम इन दोनों से जानेंगे। अजय, मैं आपसे शुरू करूंगा। आप Kasganj गए थे, कैसे हालात हैं वहाँ शहर के और किस तरीके, क्योंकि एक तरीके से मीडिया में और सोशल मीडिया में एक अफवाह उड़ी है, बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं और हर तरीके की चीज़ें जो एकदम कंफ्यूज कर रही है देश के लोगों को भी और जनता को भी, और ये एक कम्युनल वायलेंस और भी फैला सकता है इस तरीके की अफवाहें।
हम्म।
तो अभी कैसा हाल है शहर का और क्या सच्चाई है शहर की?
हम्म। देखिए, हम महताब और मैं चार दिन बाद 26 जनवरी को घटना घटी थी, दंगे शुरू हुए थे वहाँ पे।
हम्म।
उसके बाद से चार दिन तक लगातार मुस्लिम दुकानों को टारगेट करके वहाँ पे लूटा गया और उनको जलाया गया। मस्जिद भी एक जली है वहाँ पे और आकाशगंज और ये ये हालांकि बहुत ये दंगे बहुत ज़्यादा बाहर तो नहीं फैले, मगर हर रोज़ 26 जनवरी के बाद कहीं ना कहीं आसपास के गांवों में, आसपास के ज़िलों में इस तरीके से कुछ ना कुछ घटना घटती रही है। इसीलिए हमने सोचा कि हमें वहाँ पर जाकर ज़मीनी हकीकत देखनी चाहिए। तो पहला हम वहाँ जाते के साथ ही अगर हम जब हम वहाँ गए तो वहाँ पे Kasganj में पूरी तरीके से R A F, rapid action force की टुकड़ियाँ थी, पी ए सी जो यूपी पुलिस का है उसकी उसकी टुकड़ियाँ हर जगह घूम रही थी। और ये Kasganj हम मतलब यहाँ दिल्ली और बॉम्बे में रहकर हमें पता नहीं चलता है, मगर Kasganj जितनी एक छोटे से गांव की और उससे या थोड़ी सी बड़ी एक जगह है, एक कस्बा है, और सारा कुछ ये, ये जहाँ घटना घटी और वो पुलिस स्टेशन और कोतवाली, जित कोतवाली एसडीएम की तहसील, ये सब एक ही जगह पे बनी हुई है, सारी बिल्डिंग है।
हम्म। हम्म।
और ये पूरा एक प्रशासनिक जो उनका हेडक्वार्टर्स है Kasganj में, ये जितना भी दंगा है उसी के आसपास ही हुआ। और एक तरफ मुस्लिम लोकेलिटी है और दूसरी इस एक एक तरफ हिंदू लोकेलिटी है जहाँ पे बाज़ार भी है। और तो वहाँ पे अभी हमने देखा जिस तरीके से, तो एक पूरा एक फोर्सेस का वहाँ वहाँ बहुत ज़्यादा तैनात है, बहुत सारी सारी दुकान जितनी भी बाज़ार है वो चार दिन से बंद ही रहा है। मुझे कहा गया है कि आज चार पाँच दिन के बाद जाकर आज बाज़ार कुछ खुले हैं। और उसके बाद ये भी दिखा ये भी दिखा कि दोनों तरफ से मुस, मुस्लिम लोकेलिटी और हिंदू लोकेलिटी में दोनों तरफ से एक पूरी तरीके से ध्रुवीकरण होता हुआ दिखा, जहाँ पे हिंदू पक्ष हिंद, हिंदू लोकेलिटी में ज़्यादातर लोग मुसलमानों को ब्लेम कर रहे थे और मुसलमान एरियाज़ में अगर हम जाए तो वो कह रहे थे, उनका कहना ये था कि ये पूरा ये पूरी जो घटना घटी है वो प्री प्लान्ड अटैक मुसलमानों के लोकेलिटी में की तरीके से हुआ। और फिर उसके बाद हमने इसी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश की कि ये प्री प्लान्ड अटैक था या नहीं था और हिंदुओं के बीच में इस घटना को लेकर किस तरीके का आ, आ, की अंडरस्टैंडिंग है, क्या समझते हैं वो कैसे हुआ। तो अलग अलग वर्जन्स जिस तरीके से हर ही राइट में होता है, हर दंगे में होते हैं, सब लोगों के अलग अलग वर्जन्स हैं, लेकिन मोटा मोटा ये दिख रहा था कि छब्बीस जनवरी के घटना के बाद एक तरीके से जो संघ परिवार में जितने भी गुट है, विश्व हिंदू परिषद, वहाँ पे शिवसेना की भी एक छोटी सी यूनिट है और बजरंग दल, इस तरीके के लोग जितने भी बहुत ज़्यादा मोबिलाइज करते हुए घर घर में जाकर एक मुसलमान कॉलोनियों मुसलमानों के खिलाफ एक कैंपेन चलता हुआ दिख रहा है। पुलिस और ये जहाँ जहाँ दुकानें जली हैं, ये ये पुलिस स्टेशन और कोतवाली से 50 मीटर और 100 मीटर की दूरी पर ही है, फिर भी उनके सामने दिन दहाड़े ये ये जगह जली जलाई गई हैं और जो जिनके घर जले हैं आधे से ज़्यादा मुसलमान Kasganj से भाग चुके हैं।
अच्छा।
उनको ये डर लग रहा है कि उनको उठाया जाएगा, कुछ किया जाएगा। वो बहुत सारे मुसलमान कॉलोनीज में ये बहुत सारी औरतें कंप्लेन करती हुई मिली कि दंगे तो हुए, जो हुए वो हुए, उसके बाद पुलिस का जो एक्शन है वो मुसलमानों के खिलाफ ज़्यादा होता हुआ दिख रहा है और हिंदू के खिलाफ कम। और इसके इससे पहले कि मैं आ, उसमें जाऊं, ये सारी चीज़ें लोग जान चुके हैं। मीडिया में बहुत ज़्यादा गलत रिपोर्टिंग भी हुई, कई कई मीडिया हाउसेस ने अच्छी रिपोर्टिंग भी की जो फैक्चुअल है, लेकिन जो दिखता हुआ वहाँ पे नज़र आ रहा है, 26 जनवरी को के दिन बाइक रैलीज हुई। हमने बहुत सारे आरएसएस के लोगों से भी वहाँ पे बात किया तो वो उन्होंने भी ये एडमिट किया कि पहली बार ये बाइक रैली जो है हर हर 26 जनवरी और 15 अगस्त को इस तरीके से तिरंगे और भगवा झंडे दोनों का एक प्रदर्शन होता है 26 जनवरी और 15 अगस्त, खास करके पिछले तीन सालों में।
हम्म।
और उस इस बार मगर क्या हुआ, ये जो मुस्लिम कॉलोनियों के अंदर से बाइक रैली निकालने का प्लान था, हालांकि ये अंदर से क्यों निकालना था वो हमें समझ में इसलिए नहीं आया क्योंकि मेन रोड सिर्फ 10 मीटर 20 मीटर के ही आ, के लेवल पे हैं।
हम्म।
तो जिस तरीके से बरेली के डीएम ने भी यही कहा कि ये एक ट्रेंड बनता जा रहा है कि इस तरीके से रैली मुसलमान कॉलोनियों के अंदर घुसकर पाकिस्तान मुर्दाबाद और हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम कहना है, इस तरीके के ये प्रोवोकेटिव स्लोगन्स डालकर किसी तरीके से एक प्रोवोक करने की कोशिश की जाती है।
हम्म।
जिस तरीके से सारे वीडियोस भी सामने आ गए हैं, वो ये भी समझ में आ रहा है कि उस दिन वो उस मुस्लिम कॉलोनी में जिसको बड्डू नगर कहते हैं, वहाँ पे वहाँ के लोकल कम्युनिटी ने एक फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी रखा था, चेयर्स भी थे, बड़ी संकीर्ण गलियाँ हैं ये सारी, और वहाँ से बाइक रैली लेकर आए ये लोग, जबकि 50 मीटर ये 10-15 मीटर दूर ही मेन रोड है जहाँ से वो जा सकते थे, लेकिन अंदर कॉलोनियों की तरफ से आए और ये डिमांड किया कि यहाँ से हट इस चेयर्स और ये सारा जो फंक्शन के जो टेंट्स वगैरह है इसको हटाओ, हम पास करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
मुसलमानों का वहाँ पे कहना है कि हमने उन इन बाइकर्स को ये कहा कि या आप हमारे ये फंक्शन में शामिल हो जाइए, थोड़ी देर देर लगेगी और अगर नहीं होता है तो हम थोड़ा साइड कर लेते हैं, आप एक एक करके निकलो। लेकिन उनका ये कहना था कि वो वहाँ से वहाँ से वहाँ से एक साथ निकलना चाहते थे। कुछ वहाँ के बगडू नगर के रेसिडेंट्स ने ये भी कहा है कि ये तिरंगा को हटाओ और सैफरन फ्लैग जो भगवा झंडा है हम उनको फहराए उसको फहराएंगे।
अच्छा।
इसमें एक स्कफल हुआ, इसमें एक स्कफल हुआ। लोगों का कहना है कि उसमें दोनों तरफ के लोग युवा लोग थे और उनका खून गर्म था, ये कह रहे थे वो लोग, और दोनों आपस में लड़ लिए। ये लड़ने के बाद वहाँ पे, क्योंकि ये मुसलमान बहुल इलाका था, तो यहाँ पे ये जो साठ सत्तर बाइकर्स थे वो लोग वहाँ से छोड़कर भाग गए। कोतवाली के सामने जाकर फिर प्रदर्शन किया, जहाँ पे तीन से चार सौ लोगों के बीच में किनका के लोगों को मोबिलाइज किया और फिर कोतवाली की तरफ बढ़ने लग गए मुसलमान को एक साथ मुसलमान कॉलोनी की तरफ। साथ में उस समय इस इस इस, इस पूरी घटना के दौरान पुलिस लाइन जो वहाँ से सात किलोमीटर दूर था, वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का जो फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी होती है, पूरी सारा पुलिस फोर्स और सारा जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव तबका है वो वहाँ पे अपना कर रहा था। तो जनरली इस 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 वक्त, ये वक्त ऐसा था जब ज़्यादा पुलिस फोर्सेस भी नहीं थी और जितना एडमिनिस्ट्रेटिव तबका होता है वो सब सात आठ किलोमीटर दूर था Kasganj मेन टाउन से।
हम्म।
और उस समय जब निकले वहाँ से तो उसमें ये लड़ाई हुई। लोगों का कहना है कि दोनों तरफ से फायरिंग हुई और उसमें चंदन गुप्ता जो हैं उनको गोली लगी और वो मर गए।
हम्म। हम्म।
इसके बाद आ, ऐसा हुआ, तब फिर उसके बाद पुलिस आ गई, मामला शांत हो गया। मगर शाम होते होते तीनों जो, हाँ, ये Kasganj के इलाके में तीन एमएलए सीट है, तीनों भाजपा भाजपा से जीते हुए हैं।
हम्म। अच्छा।
एमपी जो कल्याण सिंह के बेटे हैं राजवीर सिंह, जिनको वहाँ पे राजवीर राजू भैया के नाम से कहा जाता बुलाया जाता है, ये शाम में आते हैं और उन, उनका उनका स्पीच यूट्यूब में है, जिसमें उन्होंने एक एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ही भड़काऊ भाषण दिया कि हमारा आदमी मरा है और और हमारे आदमी को उन्होंने मारा है, जबकि वो एक सांसद रहते हुए Kasganj में हमारा आदमी और तुम्हारा आदमी का मतलब मुझे समझ में नहीं आया, मगर हमारा आदमी का मतलब उनका हिंदुओं से था कि हिंदू हिंदू मर गए।
वीर सिंह। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके बाद से 26 जनवरी के शाम से लेकर कल कल शाम तक इस तरीके से छोटी छोटी घटनाएं होती गईं, जहां पे खास करके उन मुसलमानों को टारगेट किया गया जो इकोनॉमिकली अच्छे हैं, वेल ऑफ हैं, जो थोड़े से पुष्ट हैं, जिनका अच्छा बिजनेस चलता है, उनकी दुकानें जलाई गई।
हम्म।
और ये सारा ये जो इंसिडेंट है ये पुलिस स्टेशन के आसपास ही हुआ।
तो उसके बाद से ये होता जा रहा है और मामला और पोलराइज होता जा रहा है। बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि बहुत ये जो ये दंगे हो रहे थे लगातार चार दिनों में तो उस वो पुलिस के सामने ही हुआ। और हमने दो लोगों को इंटरव्यू भी किया, मेहताब और हमने जिनकी अकरम जिनकी आंख फोड़ी गई और नौशाद जिनके जिनकी जिन, जिनके दाईं पैर दाएं पैर में गोली लगी है, तो उन उन लोगों ने भी यही कहा है कि पुलिस स्टेशन वहाँ से सौ सौ मतलब अकरम ने तो ये कहा कि पुलिस स्टेशन की पुलिस स्टेशन का जो छोटा सा था वो सौ मीटर दूर ही था और वहाँ पर देखते हुए ही उनके सामने चार पाँच सौ लोगों ने आकर उनकी उनकी टाटा सफारी को आ, तोड़ा, मारने की कोशिश की उन्हें। और फिर उसके बाद और ये नौशाद का ये कहना है कि ये जो मॉब साथ में आ रहे थे उनके साथ पुलिस वाले भी थे जब गोली मुझे उस पर चली है। तो ये एक पुलिस कॉम्प्लिसिटी तो यहाँ साफ साफ दिख, दिख रही है। हालांकि वहाँ के जो लोकल लोग हैं वो भी हर आदमी से बात हुई तो उन लोगों ने कहा कि ये पुलिस के सामने सारा कुछ हो रहा था और पुलिस क्यों एक्शन नहीं ले रही थी, ये तो सवाल हमारा भी है और हमने सवाल पूछा भी है। अभी रिप्लाई आना बाकी है कि किस तरीके से कह रहे हैं तो क्या, क्या होगा। और दूसरा ये है कि इन इस दंगे की आड़ में जो संघ परिवार के एक्टिविस्ट है वो मुस्लिम बिजनेसमैन जो है उनको अटैक कर रहे हैं, उनको इकोनॉमिकली क्रिपल करने की कोशिश की जा रही है।
जी अजय, मैं मेहताब के पास चलूँगा। मेहताब, आप भी वहाँ गए थे और बहुत सारे कॉन्ट्रडिक्शंस हैं सेम चैनल्स के रिपोर्टर्स और एंकर में। एंकर काफ़ी इस तरीके से बात कर रहे हैं कि क्या तिरंगा नहीं फहराया जा सकता, पर जो वीडियो सामने आए हैं उसमें ये देखा जा सकता है कि दोनों पक्ष के पास तिरंगा था और जो मुस्लिम पक्ष है वो भी 26 जनवरी को सेलिब्रेट कर रहा था वहाँ। और इस तरीके की जो घटना है, क्योंकि ये काफ़ी बार देखा गया कि मुस्लिम इलाकों में जाना और वहाँ इस तरीके के प्रोवोकेटिव स्पीच, भाषण देना और नारेबाजी करना जिससे कम्युनल वायलेंस बढ़े, इसको आप कैसे देखते हैं? क्योंकि इसमें नेताओं से ज़्यादा हिंसा फैलाने में और उसको और गंदी तरीके से पेश करने में मीडिया बहुत अहम भूमिका निभा रहा है, तो उस चीज़ को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, मीडिया का जो रोल रहा है उस पर कई लोगों ने बातें कही हैं।
हम्म।
इनफैक्ट मीडिया के ही जो लोग हैं उन्होंने ये बात कही है।
हम्म। हम्म।
खुद वायर हिंदी और वायर उर्दू में दोनों में दोनों में अभिसार शर्मा जो कि एक सीनियर टीवी जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने लिखा है कि किस तरह से एंकर्स ने जिस तरह का रोल प्ले किया है, जिस तरह का रोल अदा किया है, क्या वो और चंदन गुप्ताओं को मारने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी बलि चढ़ाना चाह रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो वो तो चीज़ बहुत, हम जब गए दोनों इलाकों में, चाहे वो मुस्लिम इलाका हो चाहे वो हिंदुओं का इलाका हो, मीडिया के प्रति रोष दिखा।
हम्म।
हम्म, और लोग बार बार जो है वो कह रहे थे और हमसे भी पूछ रहे थे कि इस चैनल से आए हैं। हम जब थे वहाँ और शाम में हमने देखा कि वहाँ तमाम मीडिया मौजूद थे, Republic TV, ABP News, India Today, Aaj Tak, सारे लगभग टाइम्स now के अलावा हमें सारे न्यूज़ चैनल और जो लोकल। मज़ेदार बात यह है कि जो राष्ट्रीय तथाकथित राष्ट्रीय चैनल हैं, मैं राष्ट्रवादी चैनल की बात नहीं कर रहा हूँ, राष्ट्रीय चैनल हैं जो नेशनल, जिनका नेशनल कवरेज है, और जो लोकल, जैसे वहाँ का एक लोकल न्यूज़ अखबार, न्यूज़ एजेंसी मतलब टीवी चैनल है समाचार प्लस, और उसके अलावा उन लोगों ने जो रिपोर्टिंग की है और जो आज तक और इस तरह के जी न्यूज़ जैसे टीवी ने जो किया है वो एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट है।
हम्म। बिल्कुल।
उसमें सिर्फ एक्सेप्शन जो है वो आ, हम एबीपी न्यूज़ को आ, देखते हैं।
हम्म।
तो मीडिया के रोल के बारे में जितना, और ख़ास तौर पर टीवी टेलीविज़न के रोल के बारे में जितना कहा जाए वो कम है।
हम्म।
जहाँ एक एक बात और भी है जिस पर हम अक्सर ध्यान नहीं दे रहे हैं कि जब हम ये कहते हैं कि दोनों पक्षों के हाथ में तिरंगा था, हम सिर्फ यही नहीं था कि दोनों पक्षों के हाथ में तिरंगा था, बल्कि एक पक्ष के हाथ में सिर्फ तिरंगा था और दूसरे पक्ष के हाथ में तिरंगा और भगवा था।
हम्म। हम्म।
ये ये बात भी मुझे लगता है गौर गौर करने की वाली चीज़ है।
बिल्कुल।
फिर अगर हम वहाँ के माहौल की बात करें तो कल रात हम लगभग वहाँ आठ बजे तक थे।
हम्म।
आठ बजे के करीब हम आठ बजे के बाद वहाँ से निकले हैं। और शहर के, मतलब उसको शहर कहना भी शहर नहीं है, कस्बा है।
कस्बा है बिल्कुल।
और आप देख सकते हैं कि जो मुस्लिम कंसंट्रेटेड एरियाज हैं या बिल्कुल अलग अलग भी नहीं है, वहाँ हिंदू और मुसलमान जो है ऐसा नहीं है कि बहुत अलग अलग कि ये हिंदुओं का मोहल्ला है और ये मुसलमानों का मोहल्ला है, ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि यहाँ हिंदू रहना ख़त्म होते हैं तो यहाँ मुसलमान शुरू हो जाते हैं, इस तरह का है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन आप देख सकते हैं कि गलियों में जिस तरह का माहौल मुस्लिम जो कंसंट्रेटेड गलियां हैं वहाँ जिस तरह का सन्नाटा आपको मिलेगा उसके कंपैरिजन में जो दूसरे इलाके हैं उसमें नहीं मिलेगा।
अच्छा।
और हम थाने भी गए थे और इससे उसकी उसकी वजह मालूम होती है। अगर हम लिस्ट देखें कल शाम में जब हम थाने गए और जब वहाँ थानेदार से मतलब एक सी एस एस I था उससे हमारी बात हुई और जब हम पूछ रहे थे कि कितने लोग गिरफ्तार हुए तो उन्होंने बताया कि कुल 117 लोग गिरफ्तार हुए हैं।
हम्म।
इसमें से कुछ <clears throat> जो है एक सौ एक, एक सौ इकहत्तर लोग, सॉरी एक सौ हाँ एक सौ सत
इक्यासी लोग।
हाँ एक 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 सौ सत्रह लोग गिरफ्तार हुए हैं, जिसमें इक्यासी लोग जो हैं वो शांति भंग करने के मामले में हुए हैं, गिरफ्तार हुए हैं।
हम्म।
और जो बाकी छत्तीस लोग हैं उन पर मुकदमा है, प्रॉपर मुकदमा है उसके खिलाफ। तो अगर ये 36 लोगों को हम देखने की कोशिश करें, मैं इक्यासी लोगों की बात इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो मुचलके पर अगर वो बॉन्ड भर दें तो उनकी कोई जमानत मिल सकता है, लेकिन इन 36 लोगों को जमानत नहीं मिल सकता।
हम्म।
हमें एसएसआई ने बताया कि जो 36 लोग हैं उसमें 24 लोग मतलब दो तिहाई जो हैं वो मुसलमान हैं। फिर इसी तरह से अगर आप देखें तो जिन लोगों के खिलाफ कुर्की जब्ती का वारंट और या जो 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 नोटिस जारी हुआ है और हमने अपने आंखों से देखा कि किस तरह से आ, उसका ऐलान किया गया और एक तरह का आप ये देखें कि अगर उससे एक भय भी आ, फैला है तो उसमें तेरह लोगों के और तेरह के तेरह मुस्लिम है। तो ये इन सब चीज़ों ने एक तरह का जो है भय और एक सस्पिशन जो है फैला आ, लोगों में फैला दिया है एक खास समुदाय के लोगों में। पुलिस का जहां तक रवैया है उसके बारे में मज़ेदार बात यह है कि दोनों पक्ष दोनों पक्ष ये कहता है कि पुलिस ने जो है वो पार्टीजन रोल
हम्म।
प्ले किया, नॉन पार्टीजन नहीं थे। आ, बस उन दोनों में फर्क ये है कि ये कहता है, हिंदू कहते हैं कि पुलिस ने मुसलमानों का साथ दिया और वो कह आ, मतलब आ, मुसलमान कहते हैं कि उन्होंने हिंदुओं का साथ दिया।
हाँ।
तो ये स्थिति है, आज भी स्थिति जो है जिसको कहते हैं नॉर्मल होना बाजार में आ, वो नहीं। और अजीब अजीब तरह की बातें, हम जब आप बाजार में हम जा रहे थे जहाँ पर दुकानें जलाई गई, जो वहाँ का एकदम बिल्कुल सेंटर कह सकते हैं, कनॉट प्लेस, दिल्ली का कनॉट प्लेस आप समझ लीजिए, वहाँ एक घंटा घर है और फिर वो बारह द्वारी का, का इलाका कहलाता है।
हम्म।
तीन जो है दुकानें वहाँ जलाई गई है और दो इस साइड और एक इस साइड, और साथ में एक मस्जिद भी उस उसके साथ भी मतलब उस पर भी आ, उसकी भी गुंबदें तोड़ी गई ये चीज़ें। तो उसमें हमने लोगों से पूछा कि ये चीज़ें मतलब ये ये दुकानें कैसी जली, तो एक हम सज्जन मिले जो वहीं पर दुकानदारी करते हैं, मुकेश नाम के, उन्होंने कहा कि ये इलेक्ट्रिक शॉक से हुआ है।
हम्म। अच्छा।
जबकि तो फिर हम थोड़ा और आगे बढ़ते रहे तो एक और सज्जन मिले जिनका नाम विष्णु था, उन्होंने हमें बताया, हमने पूछा कि क्या है कैसे है मामला, तो उन्होंने बता, मैंने बोला कि ये मुकेश जी जो हैं वो ये कह रहे थे कि ये इलेक्ट्रिक शॉक से हुआ है। तो उन्होंने कहा ये बकवास है, अगर इलेक्ट्रिक शॉक से ऐसा कुछ होता तो एक आप देखेंगे, अगर फोटोज भी देखें तो आपको लिखेगा कि सिर्फ जो है शेरवानी शू हाउस जो है वो जला हुआ है, उसके बराबर में उसके इस दाईं साइड और बाईं साइड जो दुकानें हैं वो एकदम बिल्कुल सही सलामत है।
हम्म।
इसी तरह से और तो ये अज, ये इस तरह की भी अफवाह फैलाने की कोशिश की जा रही है। जैसे एक और बात बार बार कही जा रही है कि जो पीयूष गुप्ता के अलावा एक और लाश बरामद हुई, ये फैलाने की भी कोशिश की, जिसे बाद में जो है एक्सपो एक्सपोज किया गया।
अच्छा। म- अ, मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा।
मजेदार बात यह है कि वो शख्स खुद आकर के, वो खुद पत्रकार है जी जी, जिसके बारे में वो उसने फिर आकर के कहा कि मैं तो जिंदा हूँ।
हम्म। हम्म। राहुल उपाध्याय। हाँ। हाँ। हम्म।
हाँ, तो ये ये, ये भी ये
और इसमें मज़े की बात यह है कि महताब की राहुल उपाध्याय को मार दिया गया है, ये खबर किसी इन्फ्रिंज ने या किसी फेक ट्विटर ने या फेक फेसबुक प्रोफाइल ने नहीं ट्वीट की थी।
जी।
ये मेल टुडे के जो एडिटर हैं अभिजीत मजुमदार, ये उन्होंने ट्वीट किया था।
जी। जी।
हालांकि उन्होंने बाद में ट्वीट डिलीट कर दिया।
जी।
लेकिन आप जिस मीडिया को हम देखते हैं कि बड़ा जिम्मेदार होना चाहिए ऐसे मौक़ों पर, वो इस तरीके के फेक ट्वीट्स कर रहा है, तो ये क्या मतलब इसको आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, ये एक ट्रेंड बन चुका है, ये कोई नई बात नहीं है। दिक्कत ये है कि हर दिन एक न्यू नॉर्मल हो रहा है कि मतलब हम इतने गिरते जा रहे हैं कि अब पता ही नहीं है कि गिरने का भी क्या स्टैंडर्ड रह गया है।
हम्म। ना।
तो एक एक और बात जो कि देख मज़ेदार है कि जैसा कि अजय बता रहे थे कि वहाँ तीन एमएलए हैं, आ, तीन एमएलए हैं, एक का, तीन कॉन्स्टिट्यूएंसी एमएलए की, एक कासगंज सदर, दूसरा जो है सहावर और तीसरा जो है पटियाली।
हम्म।
इन तीनों तीनों के जो एमएलए हैं, तीनों कॉन्स्टिट्यूएंसी के, वो हिंदू इलाकों में गए हैं। इसी तरह से जो वहाँ के एमपी हैं राजू भैया, जो, जो कल्याण सिंह के बेटे हैं, वो वो भी वहाँ गए हैं।
हम्म। बेटे।
जो ऑफिशियल्स हैं वो भी वहाँ गए हैं। दूसरी तरफ जो यही लोग, मतलब अगर वो जनप्रतिनिधि हैं तो सब लोगों के प्रतिनिधि हैं, लेकिन ये लोग जो हैं, जो दूसरा इलाका है, मुस्लिम इलाका है, उसमें कोई नहीं गया है। बल्कि जबकि आप अगर मुस्लिम इलाके को, जो जो मुस्लिम इलाका है, जिसको कह सकते हैं कि मुस्लिम इलाका है, वो बिल्कुल तहसील, वहाँ का जो कलेक्ट्रेट है वो मतलब तहसील के ऑफिस से बिल्कुल सटा हुआ है।
बिल्कुल 50 और 100 मीटर के
हाँ,
हम्म।
दायरे में ही सारा कुछ बना हुआ है।
तो ये भी ये भी जो है एडमिनिस्ट्रेशन का जो ये रवैया रहा है, और जो आज के वक्त में जब कल हम वहाँ थे तो ऐसा था कि पुलिस बहुत थी।
हम्म।
आप देख सकते हैं कि वहाँ आरआरएफ भी की प्लाटून मौजूद थी, आरएएफ भी मौजूद था, पीएसी भी मौजूद था, लोकल पुलिस भी मौजूद था। लेकिन ये सब जो है वो 26 के बाद हुआ है। जब 26 की सुबह में ऐसा कुछ हो गया था और जिसमें किसी की जान नहीं गई थी, किसी को चोट नहीं लगी थी, कुछ नहीं हुआ था। जब 26 को सुबह में जो झड़प हुई उसमें कुछ नहीं हुआ, बाद में ये चीजें हुई। और जलाने का सिलसिला, दुकानें जलाने का सिलसिला, आर्सन का सिलसिला वो बदस्तूर जारी है। कल भी ये खबर आई है, हाँ कल भी हुआ।
अच्छा, कल भी हो रहा है।
हम जब वहां मौजूद थे तो उस उस उससे पहले वाले रात में भी ये मौजूद हुआ।
नहीं, जब जब डीएम साहब कह रहे हैं कि हमने वहाँ पर्याप्त पुलिस सुरक्षा बल को पहुँचा दिया है, और जब इतनी सारी पुलिस है और इतनी सारी फोर्सेस वहाँ पहुँच चुकी हैं, उसके बाद भी इस तरीके की आगजनी हो रही है, तो क्या इस दंगे में क्या स्टेट भी इन्वॉल्व है उसे उन्हें सपोर्ट करने में जो इन्फ्रिंजर्स ये काम कर रहे हैं?
देखिए, ये हम तो नहीं कह सकते, लेकिन वहाँ जो लोगों से बात हुई, I think हम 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 हमने जो लोगों से बात की वो साफ साफ कह रहे हैं कि स्टेट जो है वो साथ हो या ना हो, लेकिन ये जरूर क्लियर है कि वो मूक दर्शक
हाँ हाँ। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
जी।
थे, वो देख रहे हैं, वो इंटरवीन करने की, उसको रोकने की कोशिश नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म।
बल्कि हमको बताया गया कि वहाँ पर एक साहब हैं जिनके उसकी दुकान थी, उनका नाम अयाज शेरवानी करके था, तो उनकी दुकान में आग लगाई गई, किसी के थ्रू इन्फॉर्म किया गया कि उसके यहाँ आग लग गई है, और वो जब आया, उसको की खबर सुन करके आया तो वहाँ पुलिस खड़ी थी, वो देखती रही और उसको वहाँ पीटा गया।
हम्म। अच्छा।
तो इस तरह की भी, और खुद जिन लोगों की दुकानों में आग लगाया गया उनके अंदर इस तरह का भय है कि वो खुद F I R F I R करने के लिए नहीं जा रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो एक अजीब तरह का मतलब आ, माहौल है वहाँ।
नहीं, ये बहुत गौर तलब करने की, गौर तलब बात है कि जितने लोगों का प्रॉपर्टी जलाया गया है उनमें से कोई भी आगे रहकर एफआईआर दर्ज कराने पुलिस के सामने नहीं गया है।
हम्म। अच्छा।
ये है इस, इतना लैक ऑफ ट्रस्ट है मुस्लिम कम्युनिटी के बीच में अभी एडमिनिस्ट्रेशन के खिलाफ।
अच्छा।
तो ये अब वहाँ पे पुलिस तो बहुत तैनात है ही, लेकिन ये जो पुलिस तैनात है Kasganj में, कल तो कहीं कुछ घटना नहीं घटी, लेकिन उससे पहले घट रही थी।
हम्म।
और कल मुझे बताया गया है कि वहाँ से 18 किलोमीटर दूर Kasganj ज़िले में ही वहाँ पे कहीं पे कुछ एक दरगाह बनी हुई थी और वहाँ पे तोड़फोड़ मचाई गई।
हम्म।
तो इस तरीके से ये ये जो जिस तरीके से मीडिया ने पहले हवा फैलाई कि यहाँ पे मुसलमानों ने हिंदुओं को तिरंगा लहराने नहीं दिया, और वो बिल्कुल ही गलत बात है।
हम्म। ज़रूर का।
कल हम वहाँ पर अपने सबसे, हमने ना सिर्फ मुसलमानों से बात किया, हमने अलग अलग सेक्शंस ऑफ हिंदूज से भी बात किया। वो सब सबने ये अग्री किया कि वहाँ पे वो तिरंगा रोहन कर रहे थे और इस तरीके से झड़प हो गई हिंदुओं के बीच में।
हम्म।
यहाँ तक कि बीजेपी एक्टिविस्ट जो हैं वहाँ पे, उनके बीच में भी उन लोगों ने ये नहीं कहा कि उनको तिरंगा लहराने नहीं दिया गया।
हम्म।
सब यही कह रहे हैं कि बाइक रैली पास नहीं करने दिया गया, उस पर लड़ाई हुई। उसके बाद जो हुआ उसके बारे में हिंदुओं का ये कहना है, जो बीजेपी एक्टिविस्ट का कहना है कि ये ऐसे क्यों इतना भड़का, तो उसमें उन लोगों के एडमिनिस्ट्रेशन संभाल नहीं पाई। लेकिन उन्होंने वो अपने आप पर तो इल्ज़ाम लगाएंगे नहीं। तो और मुसलमान जितने भी हैं, जिन लोगों से वहाँ के जितने भी पीस कमेटी की एक मीटिंग भी हुई थी, उनमें मुसलमानों ने एकदम साफ तौर पे ये कहा कि हमें इनसिक्योर फील हो रहा है मुसलमानों को, और उनको उनकी सिक्योरिटी के लिए काम एडमिनिस्ट्रेशन को देखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जो जो परपिट्रेटर्स थे उस दिन, जिन लोगों ने फायरिंग की और जिन लोगों ने दंगा किया, उनको तुरंत हिरासत में लिया जाए।
हम्म। हम्म। जिन्हें मुख्य आरोपी बनाया उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया गया।
मुख्य आरोपियों में बहुत ज़्यादा लोग जो एक, एक जो इक्यासी लोग महताब भाई बता रहे थे अभी कि जिनको शांति भंग करने के आ, में गिरफ्तार किया गया है, बहुत हिंदुओं में और मुसलमानों ने ये कहा है कि पुलिस ने ये जो है वो बेकसूर लोग हैं, इन लोगों ने कुछ किया नहीं है।
चलिए। हम्म। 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 अच्छा।
जो छत्तीस लोगों के हैं उनका मैं बता नहीं सकता जो मुख्य आरोपी हैं, लेकिन जो मुख्य जो जो मुख्य आरोपी जिन पे नाम आए हैं वो तो सब फरार हैं, तो किनको उठाया है किनको नहीं उठाया है ये पुलिस ने अभी तक किसी को क्लियर किया नहीं है।
एक और जी।
दूसरी बात, हाँ, ये ये तो पूरी तरीके से बात खारिज हो, हो जाती है कि यहाँ पे कि आ, मीडिया ने जो शुरुआती जो रिपोर्ट की जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा वहाँ पे यूपी में बहुत ज़्यादा दंगे भड़के भी, और जो अभी तक वो नैरेटिव वहाँ पे हिंदुओं के बीच में ऐसे ही चल रहा है कि नहीं आसपास Kasganj के आप बाहर जाएं, अलीगढ़ में बात करें अगर इस इधर और कहीं उसके आसपास बात करें तो वहाँ पे भी यही आ, मैसेज गया है कि अच्छा मुसलमानों ने तिरंगा लहराने नहीं दिया और उसकी वजह से यहाँ पे दंगा हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये पोलराइजेशन की जो ये पॉलिटिक्स है पूरी, हिंदू बनाम मुसलमान, वो एक तरीके से Kasganj में तो Kasganj में तो क्योंकि सीधा सीधा सीधी सीधी लड़ाई हुई तो वहाँ पे तो पोलराइज्ड हो ही गया है, लेकिन ये जो बैड रिपोर्टिंग है, जो रॉन्ग रिपोर्टिंग है, उसकी वजह से यूपी के आसपास के भी जितने इलाके हैं वहाँ पे भी ये ध्रुवी इस ये Kasganj का जो रायट है वो ध्रुवीकरण करने में सक्सेसफुल हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसका ये Kasganj के Riots को हम लोग को सिर्फ Kasganj में सीमित नहीं रखना चाहिए, वो यूपी की पूरी पॉलिटिक्स को एक तरीके से एक चर्निंग में ले आती है और वहाँ पे ये इस पॉलिटिक्स का ये जो हो रहा है हिंदू बनाम मुसलमान, और क्योंकि हिंदू मेजॉरिटी है तो सीधा सीधा फायदा, राजनीतिक फायदा, इलेक्टोरल फायदा और शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों ही फायदे भाजपा को सीधा सीधा जा रहे हैं यहाँ पे।
हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल। हम्म। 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 जैसे मेहताब, मैं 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 एक पॉइंट, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
एक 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 जी मैं एक एक बात मतलब जिसकी तरफ इशारा करना चाहूँगा, जो दोनों पक्षों की तरफ से आया और दो अलग अलग तरीकों से आया, जिसका जिसकी तरफ इशारा कर रहे थे अजय कि जब हमने वहाँ लोगों से बात किया तो लोगों का ये कहना था, जैसे मुसलमानों का यह कहना था कि जब से योगी सरकार आई है
हम्म। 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 हम्म।
हम्म।
तब से जो है वो एक अलग तरह का माहौल हो गया है
हम्म।
हम्म।
और मुस्लिम विरोधी माहौल जो है
हम्म।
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 उसमें और उस वो बढ़ता ही जा रहा है।
हम्म।
दूसरी तरफ जिन लोगों से हमने बात किया, इंक्लूडिंग सुशील गुप्ता जो कि चंदन गुप्ता के पिता हैं, और वहाँ जो लोग मौजूद थे, हम उनके घर पर जब पहुँचे तो कोई एक दस पंद्रह लोग मौजूद रहे होंगे, जिसमें सामाजिक कार्यकर्ता और एक कोई डॉक्टर साहब थे जो वहाँ के बहुत ही मतलब इन्फ्लुएंशियल लोग सम में से हैं, हमें पूरा नाम पता नहीं।
अच्छा। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उन्होंने भी ये कहा कि जब हमने उनसे पूछा कि आपका बेटा जो है आ, मतलब हमेशा जो है वो रैली जो है वो मेन रोड से जाती थी, हम्म प्रभात फेरी की परंपरा रही है, हर जगह प्रभात फेरी निकलता है, तो हर बार प्रभात फेरी जो है वो दूसरे रास्ते से निकलता था, मेन रोड से निकलता था, इस बार प्रभात फेरी उधर से गया, तो ऐसा क्यों, ऐसा क्यों?
जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने ये बोला और ऑन द रिकॉर्ड बोला, हमारे पास उसकी रिकॉर्डिंग मौजूद है, उसमें उन्होंने ये कहा कि उसको ये लगा था कि ऊपर मोदी जी की सरकार है और नीचे योगी जी की सरकार है, तो हमारा कौन क्या बिगाड़ लेगा।
हम्म।
तो ये ये एक जो ये इस तरह की जो आ, मतलब एक तरह से मतलब आ, लोग ये बात कर रहे हैं।
अच्छा। हम्म।
और बाद में भी जब हम सुशील जी के यहाँ से निकल के बाहर आए तो एक और सज्जन से हमारी मुलाकात हुई, वो भी इसी तरह से बात कर रहे हैं कि अभी जब हमारी सेंटर में भी सरकार, केंद्र में भी सरकार है और हमारी जो है राज्य में भी सरकार है, तो अगर हम अभी ऐसा नहीं कर पाएंगे तो कब कर पाएंगे।
हम्म। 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 तो कब करेंगे?
तो ये एक आ, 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 बहुत आ,
और ये प्रभात फेरी वाला जो है प्रशांत, वो ये जो ये सारे जो यूपी के छोटे छोटे कस्बे हैं, छोटे छोटे टाउन्स हैं, अगर आप लास्ट पाँच सालों का ये जो दंगों का दंगों की हिस्ट्री देखें, Hindu- Muslim Riots की, ये हमेशा छोटे छोटे चीज़ों पे हो रही हैं कि लाउड स्पीकर लगाना है या नहीं लगाना, मस्जिद में लाउड स्पीकर लगेगा तो मंदिर में भी लगेगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और अगर ये रामनवमी या मुहर्रम की रूट्स जो हैं, क्योंकि ये गलियां बहुत छोटी होती हैं, घरों से दोनों की दोनों ये गलियों गलियों के आसपास घर होते हैं, और क्योंकि कॉलोनीज इस तरीके से अब तो बा, बाबरी मस्जिद के डिमोलिशन के बाद से ये सारी यूपी के ये जो ये एरियाज़ हैं वहाँ पे मुसलमान और हिंदू लोकेलिटी एक तरीके से अलग अलग हो गया, एक ही शहर में अलग अलग हो गया है।
हम्म। बिल्कुल। अलग अलग।
तो वो उसकी वजह से ये रूट्स को लेकर ये खेल होता है हर बार।
हम्म।
तो जहाँ जिस ये इस तरीके से आ, कुछ हिंदू हिंदुत्ववादी ताकतें जो हैं उस तरीके से ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो उस तरीके से रूट्स चेंज कर देती हैं लास्ट मोमेंट।
हम्म।
कई दफ़े ऐसा हुआ है बरेली में जिस तरीके से हुआ है कि बिना परमिशन के एडमिनिस्ट्रेटिव नोटिस के रूट्स लास्ट मोमेंट चेंज कर लिया गया और तुरंत ऑल्टरकेशन हो गया एक।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरीके से ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उसको वो एक स्कफल के रूप में उभर के आती हैं, मगर उसी ये इस स्कफल के विद इन टू आवर्स अचानक से सारा मोबिलाइज हो जाता है, एक एक चीज़ मोबिल मोबिलाइज हो जाता है, लोग मोबिलाइज हो जाते हैं और ये दंगा का एक स्वरूप जो है अचानक से बड़ा हो जाता है।
हम्म।
एक झगड़ा किस तरीके से बड़ा हो जाता है इसका काम एकेडमिक्स में भी बहुत ज़्यादा हुआ है, खास करके यूपी में भी। हाँ, पॉल ब्रास का काम है कि किस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड Riots तैयार की जाती हैं।
तैयार के।
इसमें भी Kasganj में अगर हम देखा जाए, ये स्कफल जो हुआ, झंडा झंडा रोहन का जो प्रोग्राम था, उसके बाद ये जाकर वहाँ से 100 मीटर दूर जाकर मोबिलाइज करने लग गए और वहीं पे दो ट्रक्स खड़ी थी जिसमें ईंटें थे और वो ईंटें उठाकर लोगों ने फेंक फेंक लोग फेंकने लग गए।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
जैसे वहाँ से प्रदर्शन करना चालू किया, सारा असला भी सामने आ गया, भाले, लोहे, ईटा, पत्थर सब कुछ तैयार था ऑलरेडी, तो वो उसको लेकर वो भीड़ आगे बढ़ने लग गई।
हम्म।
और फिर उसके बाद तुरंत ही बीजेपी के नेता विद इन टू आवर्स Kasganj आ जाते हैं, हर जगह में भड़काऊ भाषण देते हैं, उसके बाद से वो मोबिलाइज होकर और अलग अलग तरीके से वो दंगा फैल जाता है, Kasganj से बाहर चला जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये ये चीज़ इसीलिए हमें बहुत ज़्यादा देखने की ज़रूरत है।
हम्म।
और इस जहाँ जहाँ हम मुसलमानों से बात कर रहे थे वो वो दो चीज़ें कर रहे थे। एक तो वो बहुत भयभीत हैं और दूसरी चीज़ ये असर्ट कर रहे थे कि हम हम भारतीय हैं, हम इंडियन हैं, हाँ हम हम इंडियन हैं और क्यों हमें कहा जाता है कि हम पाकिस्तान चले जाएं।
हम्म। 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 प्रूव करना पड़ रहा है उन्हें। हम्म। बिल्कुल।
हम पाकिस्तान, हमें हमेशा कहा जाता है पाकिस्तान चले जाए, बहुत ही गंदी गंदी गालियों से कहा जाता है कि हम पाकिस्तान चले जाए।
हम्म।
तो वो ये हर जगह में बल्कि एक स्क्रिप्टेड तरीके से मुसलमान ये कह रहे थे कि हमने भारत का नमक खाया है, हम यहीं के हैं और यहीं रहेंगे, यहीं मरेंगे।
बिल्कुल।
और कोई अगर, और एक खास करके इस इस झगड़े के बाद मुसलमानों में ये असर्शन भी दिखा कि अगर हमें कोई निकालने की कोशिश करेगा हमारे घर से, हमारे मुल्क से, तो हम हम उस पर रिएक्ट करने की भी कोशिश करेंगे, हम उसका रिस्पॉन्स देंगे।
हम्म।
तो गुस्सा भी है, भय भी है और एक तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस, इन सब पे एक तरीके से लैक ऑफ ट्रस्ट भी है। ये तीन चीज़ें मुसलमानों में बहुत ही अच्छी तरीके से दिख रही थी। हिंदुओं में उसी उसी तरफ जब शुरू में ये एक तरीके से मुसलमानों पे ब्लेम तो उन लोगों ने कर दिया और उस उस नैरेटिव में जो पूरे पोलराइजेशन के बाद एक था कि कैसे ये झगड़ा हो गया, आज तक नहीं है हिंदुओं में कि 1992 वन 1992 में जब बाबरी मस्जिद विध्वंस हुआ था उसके बाद भी Kasganj में इतना बड़ा दंगा नहीं हुआ था जैसा अभी हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो अभी क्यों हो रहा है कि इस तरीके से, हाँ तब भी कुछ नहीं हुआ था,
बल्कि तब कुछ नहीं हुआ था।
हम्म।
छोटे मोटे कुछ लोगों ने बताया कि छोटे मोटे कुछ इधर उधर हुए थे लेकिन वो कंट्रोल्ड रहे।
हम्म। जी।
लेकिन अभी क्यों हो रहा है, और शुरू में उनका जो आक्रोश मुसलमानों के प्रति था वो भी मुझे नीचे गिरता हुआ दिख रहा है, क्योंकि पिछले चार दिन से दुकान बाजार सब बंद है।
बिल्कुल।
और ये जो व्यापारी वर्ग है वहाँ पे, वहाँ का जो सबसे मेन है, कोई वहाँ पे उस तरीके से सर्विस छोटे मोटे गवर्नमेंट जॉब्स को छोड़ के इस पूरे बाजार पे पूरा जो वहाँ का व्यापारी वर्ग और उसके आस उसी में उस व्यापार में काम करने वाले लोग पूरी तरीके से Kasganj पे लोग वहाँ के निर्भर है।
हम्म। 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 हम्म।
और वो चार पाँच दिन से बंद है, रोज़ी रोटी बंद है लोगों की, जो डेली वेज वर्कर्स हैं, जो दिहाड़ी मजदूर हैं, उनको अपनी सैलरी नहीं मिल रही है।
हम्म। हम्म।
तो ये ना सिर्फ व्यापारी वर्ग, मजदूर वर्ग, हिंदुओं में, मुसलमानों में, सब इस दंगे को लेकर पूरी तरीके से त्रस्त हैं।
बिल्कुल।
तो और एक चीज़ ये भी मैं कहना चाहूँगा कि इस इसीलिए हमें, मुझे लगता है कि ये Kasganj दंगा तो हुआ ही है और इस तरीके से हमने कल अमेठी में भी कम, कम्युनल टेंशन देखा और ये Kasganj तिरंगा रैली को लेकर हुआ।
हम्म। हम्म। कम्युनल टेंशन बिल्कुल।
इस 26 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक कम से कम 10 से 12 इस तरीके से तिरंगा बाइक रैली स्टार्ट हो चुकी है इस एरिया में। यह अब अगर आप मिला लें इन जिलों में, इटावा, आगरा, ईटा, मैनपुरी, फिरोजाबाद, अलग अलग जगहों में Kasganj Riots के बाद ऐसे ऐसे बाइक रैली कि हाँ, और Kasganj के नाम पे कि आरोपियों को गिरफ्तार करो, चंदन गुप्ता को जिसने मारा उसको गिरफ्तार करो, इस नाम पे तिरंगा रैली ये लोग स्टार्ट कर चुके हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये जो एक हिंदुत्व का असर्शन है वो एक उसका उसका Kasganj रायट से तो इतना लेना देना नहीं है जितना कि पॉलिटिकल असर्शन से है कि भाजपा को किस तरीके से संगठित करे और वो जो हिंदुत्व का नारा है किस तरीके से वो स्ट्रांग हो।
हम्म। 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 हम्म।
और आपने देखा होगा जब 2013 में मुजफ्फरनगर Riots हुए थे और ये जब अब ये जो अभी जो कम्युनल लेबोरेटरी बन रही है यूपी में, वो मुजफ्फरनगर से हट के ईस्टवर्ड्स आ चुकी है, मेन लैंड सेंट्रल यूपी जो अवध का एरिया है वहाँ पे आ चुका है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये वाला जो एरिया है वो यादव बहुल इलाका है।
अच्छा।
और जब जब हमें हमने एक जर्नलिस्ट से बात की, काफ़ी सीनियर जर्नलिस्ट है, उनका ये कहना था कि जब मुजफ्फरनगर दंगे हुए थे तो उससे पहले जाट पॉलिटिक्स जो थी, जाट किसान राजनीति जो चरण सिंह, महेंद्र सिंह टिकैत और हरियाणा में सर छोटू राम, इन लोगों ने पूरी तरीके से संगठित की थी और उसको उस किसान राजनीति को एक तरीके से हिंदू मुसलमान को जोड़कर सेक्युलराइज किया था किसानों के मुद्दे पे, वो खत्म हो गई, वो वो ख़त्म हो गई।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। जी।
और अभी आज के डेट में जाटों के पास कोई ऑप्शन नहीं है मगर भाजपा को वोट करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे हिंदू और मुसलमान इतना ज़्यादा पोलराइज हो चुका है।
हम्म। बिल्कुल पोलराइज।
उस उस उसकी वजह से क्या हुआ कि जाटों का जो किसानों का मुद्दा था वो पूरी तरीके से लिप्त हो गया, कोई उसकी बात नहीं कर रहा, जाट उठाते भी है तो कोई सुनता नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे ये वाला जो एरिया है ये यादव बहुल इलाका है और यहाँ पे हिंदू और मुसलमान हो जाने की वजह से जो यादवों का जो अपना जो एक तरीके से पॉलिटिकल पावर था वो उनको लग रहा है कि ये आने वाले दिनों में ख़त्म हो जाएगी।
हम्म। आ,
तो ये इससे इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये भाजपा और संघ परिवार को सीधा सीधा राइट से किस तरीके से फ़ायदा होता है।
हम्म।
आगे चलकर जो एक उनका जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ऑपोजिशन है समाजवादी पार्टी, जो यादव पार्टी मानी जाती है, और उन लोगों का कैंपेन भी एंटी यादव हुआ था, तो उस उस यादव पार्टी को, यादव ऑपोजिशन को ख़त्म कर देंगे हिंदू और मुसलमान को बांट कर।
हम्म। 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 बात तो हाँ मेहताब, हम देखते आए हैं कि देश में जो पहले दंगे होते थे वो बड़े पैमाने पे होते थे, एक साथ हज़ार, दो हज़ार या तीन हज़ार या पाँच हज़ार लोग मारे जाते थे।
जी।
लेकिन अब ये ट्रेंड पूरा बदल गया है कि छोटे छोटे पॉकेट्स में छोटी छोटी घटनाएँ होती हैं, जिसका डेफिनेटली 2019 में चुनाव है, अगले साल चुनाव है। तो क्या आप इस तरीके के दंगे को, Kasganj के दंगे को, कि यूपी इतना बड़ा पॉकेट है कि यूपी के बिना कोई सरकार नहीं बना सकता, तो अगर यूपी में अगर भारतीय जनता पार्टी नहीं जीतती या संघ परिवार से जुड़े जितने भी आउटफिट्स हैं वो अपने उम्मीदवारों को नहीं जिता पाते, तो क्या 2019 में आ, सरकार नहीं बन पाएगी पूर्ण बहुमत से? क्या उसी को मद्देनजर रखते हुए प्रदेश में छोटे छोटे स्तर पर इस तरीके के दंगे कराने का प्रयास किया जा रहा है?
दो चीज़ें हैं। एक तो ये कहना पूरी तरह सही नहीं होगा कि पहले देश में छोटे छोटे दंगे नहीं होते थे, सिर्फ बड़े दंगे होते थे।
हम्म। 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 हम्म।
खुद वेस्ट यूपी में इसका इतिहास रहा है, इस पर लोगों ने काम किया है।
हम्म। हम्म।
पॉल ब्रास की स्टडी है, वो साफ इस इसकी निशानदेही करते हैं और उन्होंने पूरा स्टडी किया है।
हम्म।
हाँ, बड़े दंगे होते रहे हैं। मतलब अगर हम छोटे दंगों की बात करें तो 90 मतलब अर्ली नाइन्टीज़ और लेट एटीज़ में अलीगढ़ और उसके आसपास के इलाकों में इसका एक इतिहास रहा है, लो इंटेंसिटी के दंगे।
हम्म। हम्म। ये तो है। हम्म।
तो ये कोई कोई नई नई चीज़ नहीं है, बल्कि मैं कहूँगा ये बहुत ही जांचा परखा जो है उनका आ, आ, तरीका है।
हम्म। जुमला है।
दूसरी दूसरी चीज़ ये है कि हमको ये समझना होगा, और जिसकी तरफ कल जब हम बात कर रहे थे तो एक रिटायर्ड प्रोफेसर साहब ने इशारा भी किया कि दरअसल मकसद दंगा करना नहीं है, दंगा मकसद नहीं है, क्योंकि जब दंगा होगा, जब इस तरह की कोई चीज़ होगी, जैसे बड़ा दंगा होगा, तो उसमें क्या होगा कि दोनों की प्रॉपर्टीज जाएंगी, दोनों को नुकसान होगा।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। हम्म। जाएंगे।
और अगर दोनों को नुकसान नहीं भी हो तो जो बिजनेस है वो इफेक्ट होगा, क्योंकि हो इधर वाले दुकानें नहीं खुलेंगी।
हम्म।
तो मकसद ये नहीं है, मकसद ये है कि जो एक खास कम्युनिटी है उसको मतलब उसको अंडर मतलब उसके आत्मविश्वास को गिराया जाए और उनको ये बताया जाए कि तुम्हारे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो है टारगेट।
हम्म।
और जहां तक 2019 की बात है या अगले विधानसभा 2019 की बात है, तो ये जो जो बात अजय कह रहे थे कि किस तरह से यादवों को, क्योंकि 2013 में हम मुजफ्फरनगर को वाला एक्सपेरिमेंट देख चुके हैं, उसी तरह से उसमें और इसमें फ़र्क यह है कि 2013 में जो मुजफ्फरनगर और उसके आसपास हुआ था वो गांव में वो था, क्योंकि बेस उस वक्त जो है वहाँ जो है गांव में था, आ, आ, क्योंकि जाट मुसलमान गांव में।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
यहाँ ये है कि आप ये देखेंगे ये जो इलाके हैं, Kasganj हो गया, अलीगढ़ हो गया, उन्ना एटा हो गया, या फिर फर्रुखाबाद, फर्रुखाबाद हो गया, फिरोजाबाद हो गया, इसमें जो है वो जो मुसलमान है वो या तो मजदूर है या बिजनेस कम्युनिटी है, तो कहीं ना कहीं उसको टारगेट करने की कोशिश करें, उसके ज़रिए जो है उनको एक तो ये कि उनको बार बार कहा जाए कि तुम हिंदुस्तानी नहीं हो, तुम पाकिस्तानी हो, इस तरह तरह की बातें की जाए, और दूसरा उनका जो इकोनॉमिक बेस है उसको टारगेट किया जाए ताकि वो इस काबिल ना रहे कि ना अपने बच्चों को पढ़ा सके, ना जो है वो अपवर्ड, उनकी अपवर्ड मोबिलिटी हो सके।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
तो ये इस तरह की चीज है।
हम्म।
दो सीनियर जर्नलिस्टों ने हमसे बात बात की जो कि मतलब काफ़ी दिनों से यूपी में रिपोर्टिंग कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा है कि बीजेपी भी बीजेपी उस तरीके से दंगे नहीं चाहती है जैसे कि पहले उनके राज में कहीं होते थे, लेकिन वो ये भी चाहते हैं कि मुसलमानों पे प्रेशर बना रहे।
हम्म।
प्लस दूसरी चीज़ ये ये भी एक जर्नलिस्ट ने हमें बोला कि जिस ये कि जिस तरीके से मुजफ्फरनगर दंगों में दंगों के दौरान हमेशा माइनॉरिटी ग्रुप्स जो होते हैं वो भाग कर चले जाते हैं, डर के भाग के चले जाते हैं।
हम्म।
ये कहीं पे भी इंडिया भर में कहीं पे भी होता है, जो भी माइनॉरिटी है वो भाग कर चला जाता है अपनी जान मान की रक्षा करने के लिए।
हम्म। हम्म।
मगर यहाँ पे जिस तरीके से मुजफ्फरनगर राइट में जाटों ने जब हमला किया मुसलमानों पे तो वो अपना घर छोड़कर चले गए थे।
बिल्कुल।
लेकिन घर छोड़कर इसलिए चले गए थे कि जब मामला शांत हो जाए एक महीने में वो वापस आ पाए। लेकिन उस दौरान क्या हुआ कि उनकी घरें तोड़ दी गई, उनके ज़मीनों पे कब्जा कर लिया गया, तो ताकि वो वापस ही ना आ पाए। यहाँ पे भी आप देखें कि सारे बाज़ार में जहाँ पे आसपास हिंदुओं की दुकानें हैं, बीच में दो तीन दुकानें अगर मुसलमानों की है, उनको टारगेट करके जलाया गया है।
हम्म। जला गया।
एक पूरे हिंदू बाज़ार में एक मस्जिद है, उसको जला दिया गया है।
हम्म।
तो इस तरीके से जला दिया गया है। तो कई मुसलमानों ने से हमने बात की तो उन्होंने भी ये कहा है कि जो सबसे बड़े जो मुसलमान बिजनेसमैन थे, जो बाबा बूट हाउस, जिसकी फ़ोटो हमने काफ़ी देखा वहाँ पे, और शेरवानी बूट हाउस, ये बड़ा उनका बिजनेस था, कपड़ों के व्यापारी थे, बैग के व्यापारी थे, इनके दुकानों को जला दिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये अभी फरार है, लेकिन वापस जब आएंगे तो क्या वो उन दुकानों को फिर से खोल पाएंगे?
हम्म। बिल्कुल।
तो उनको ये लग रहा है कि मकसद ये है कि जब वो वापस आए तो मार्केट रेट से कई ज़्यादा कम कीमतों में वहाँ के जो हिंदू व्यापारी है उनको बेच कर चले जाए, ताकि वहाँ पे उन बाज़ार में हिंदुओं का वर्चस्व हो जाए।
हम्म। हम्म, वो खरीदेंगे। हम्म।
तो व्यापारी वर्ग को भी यहाँ पे सीधा सीधा फ़ायदा है, लेकिन अभी पाँच दिनों से वो इसलिए त्रस्त है क्योंकि वो अपनी भी दुकानें खोल नहीं पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो फ़ायदा एक्चुअली किसी को भी नहीं है लॉन्ग टर्म में अगर देखा जाए, क्योंकि ये जो सिटी की जो शांति भंग होती है उससे सिर्फ सिटी की ही शांति भंग नहीं होती है, मगर लेकिन आसपास में जितने भी परिवार है, जितने उस लोग उस पर निर्भर है, उनकी भी शांति भंग होती है।
हम्म। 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 हम्म।
उनका जो घर में खाना और कपड़ा, मकान, ये सब भी ध्वस्त होता है। तो अभी जैसा जैसा Kasganj का Kasganj Kasganj मुझे लग रहा है अगर वो शांत हो भी जाए, आने वाले दिनों में इस तरीके के, अगर ये प्री प्लान्ड अटैक है जिस तरीके से मुसलमान कह रहे हैं, और जैसा कई तरीके से अगर इंडिकेशंस मिल रहे हैं, अगर स्टेट का सपोर्ट, अगर पुलिस का सपोर्ट इतना ज़्यादा हिंदुत्व ऑर्गेनाइजेशंस के लिए है योगी की सरकार में, तो मुझे लगता है ऐसे छोटे मोटे इस तरीके के कम्युनल पोलराइजेशन 2019 इलेक्शन से पहले और भी ज़्यादा होते रहेंगे।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए होते रहेंगे क्योंकि अब उनके पास जब जब कोई सरकार के पास कोई इश्यूज नहीं रहते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी हमने देखा पिछले कुछ दिनों में यूपी के यूपी में किसान जितने भी हैं आलू के, ये वाला ये वाला जो पूरा एरिया जहाँ है, मैं कह रहा हूँ जो Kasganj और उसके आसपास, ये आलू का बड़ा केंद्र रहा है आलू उगाने का, और आलू के ही किसान सबसे ज़्यादा प्रोटेस्ट कर रहे थे।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हाँ।
हाँ, किसानों ये आसपास जितने भी हैं वहाँ पे, तो अब जब इन इश्यूज को सरकार एड्रेस नहीं कर पा रही है तो आप अपना पॉलिटिकल कंसोलिडेशन कैसे करेंगे?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और ये बीजेपी की हिस्ट्री हमेशा से ही रही है कि कम्युनली पोलराइज करेंगे, ध्रुवीकरण करेंगे धर्म के नाम पर और वोट बटोरेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
2019 से पहले यही करने की कोशिश की जा रही है, अभी अवध तक पहुंचा है, हो सकता है कुछ दिनों बाद पूर्वांचल तक पहुंच जाए।
हम्म। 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 अब अब जब वक्त आ गया था कि जनता सवाल पूछे कि आपने क्या डिलीवर किया है, उसी में ये दंगे जब शुरू हो जाते हैं।
सवाल पूछ रही थी जनता, सवाल जाट पूछ रहे हैं कि यादव किसान पूछ रहे हैं, कुर्मी किसान पूछ रहे हैं, एमबीसी किसान पूछ रहे हैं कि भाई आलू आलू हमने इतना किया, ना कोल्ड स्टोरेज में फैसिलिटीज़ है, ना आप आप हमारे खेत में से कुछ उपज उठा रहे हैं, ना आप कोई स्कीम ला रहे हैं किसानों के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
जो योगी सरकार ने आते के साथ ही एक किसानों को एक लोन वेवर दिया था, उसका फायदा कहीं पे भी होता हुआ दिख नहीं रहा है।
हम्म। हम्म।
आप किसानों से बात कीजिए। तब इस ये पूरे जो मुद्दे हैं इससे भटक कर अभी हम फिर से हिंदू बनाम मुसलमान राजनीति पे आ गए।
हम्म।
तो इससे फायदा किसका होगा ये हमारे दर्शक खुद ही समझ जाएंगे।
महताब, आपको लगता है इस तरीके के जो दंगे हो रहे हैं, अगर पीड़ित अपने आप को कोई बता रहा है तो वो चंदन गुप्ता के परिवार वाले बता रहे हैं, और चंदन गुप्ता की जो मौत हुई है उसकी जांच भी ऑर्डर कर दी गई है कि इसकी जांच होनी चाहिए, पर क्या आपको लगता है कि इस तरीके के मुद्दे इस समय जब चुनाव आने वाले हैं और सरकार इस तरीके की चीज़ों को लाकर क्या उन सभी इश्यूज़ को डाइल्यूट करना चाहती हैं जो अब वक्त आ गया था कि जनता पूछने वाली थी अपने सांसद से कि पाँच साल बीत गए हैं, अब आपने जो वादे किए थे वो पूरे किए नहीं, अब जब वो अपने सांसद से सिर्फ यही बात सुन रहे हैं कि हमारा आदमी तुम्हारा आदमी, जबकि हम ये उम्मीद करते हैं कि सांसद जो है वो पूरे क्षेत्र का है, पर वो अब स्पेसिफिकली पब्लिक का सांसद बनने की कोशिश कर रहा है, इसको आप कितना खतरनाक मानते हैं लोकतंत्र के लिहाज से भी?
जी। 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 नहीं, खतरनाक तो है ही, जाहिर सी बात है।
हाँ। हम्म।
आ, ऐसा माना जाता है और ऐसा संसदीय प्रणाली में ऐसा समझा जाता है कि अगर जो कोई आपका वोट नहीं भी देता है, आपको वोट नहीं भी देता है और आपको पता है कि वो वोट नहीं देता है, लेकिन तब भी आप जो है उसके प्रतिनिधि हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल। प्रतिनिधि हैं।
ऐसा नहीं हो सकता कि जो हार गया, जिसको वोट दिया वो हमारा प्रतिनिधि होगा। तब तो फिर प्रणाली की, संसदीय प्रणाली की और इस तरह की जो का लोकतंत्र है उसकी, तो यकीनन इस तरह की जो भाषा का इस्तेमाल है और इस तरह का जो रवैया है उसको वो गैर संसदीय है और ख़तरनाक है एक लोकतंत्र के लिए।
हम्म।
लेकिन ये जो हो रहा है वो मतलब वही वही मतलब तरीका है कि तिरंगे को का सहारा लिया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
और हम हम देख रहे हैं कि जब भी कोई इसकी रिपोर्टिंग करने की या इस तरह को मतलब हकीकत को एक्सपोज करने की कोशिश करता है, अगर हम पंकज झा की बात करें जिसने इसकी रिपोर्टिंग की और कहा कि देशभक्ति के नाम पर दंगा, तो हम देख रहे हैं कि किस तरह का रिस्पांस उनको मिल रहा है और किस तरह से उनको धमकियां मिल रही हैं।
हम्म। बात करें। दंगा। हम्म।
तो लेकिन पत्रकारों का और बुद्धिजीवियों का मुझे लगता है कि यही जिम्मेदारी है कि इस तरह की जो घटनाएं हो रही हैं और इस तरह की जो चीज़ें हो रही हैं जो वो समझ सकते हैं और शायद आम जनता नहीं समझ सकती है, आम जनता तक इसको पहुंचाएं।
हम्म।
और मुझे लगता है यही हमारी जिम्मेदारी
आम जनता तो मुझे लगता है समझ सकती है, मगर पत्रकार जिस तरीके से मैसेज छोड़ रहे
जी।
हम्म।
हैं, जो भाजपा, ये भाजपा का ये पूरा प्रयास है कि राष्ट्रवाद जो है वो भाजपा के साथ, अगर भाजपा ही है हो तभी राष्ट्रवादी हो,
हम्म। हम्म।
जी।
हम्म।
और कोई भी अगर पार्टी के हैं तो आप राष्ट्रवादी नहीं हैं।
हम्म।
तो
नहीं है।
ये है Nationalism है, और
basically Bhajpa brand of nationalism.
हम्म।
हाँ जी, बल्कि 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 ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि संघ का जो ब्रांड है
अगर अगर आप भाजपा ही नहीं है तो आप राष्ट्रवादी भी नहीं है। ये मैसेज पूरी तरीके से यूपी में छोड़ दिया गया है। हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
नेशनलिज्म का,
हम्म।
हम्म।
भाजपा तो सिर्फ उसका एक एक
हम्म। हम्म, हाँ, बिल्कुल।
हम्म।
क्योंकि ये बात भी अक्सर कही जाती है ना कि
हम्म।
हम्म।
संघ और भाजपा अलग अलग चीजें हैं,
हम्म।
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 ये ये डिफरेंशिएट भी करने की
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम्म,
कोशिश की जाती है।
हम्म।
और मतलब ये तो जो ये पूरा जो मैसेज गया है कि अगर अगर आप संघ के नहीं हैं, आप तो अगर आप हिंदू हैं तब और भाज-, भाजपा के साथ जुड़े
हम्म। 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 हम्म।
हाँ,
हैं तभी आप राष्ट्रवादी हैं। तो इसमें
लेकिन इस इस सब चीज़ में मुझे एक चीज़ आप जो बता रहे हैं ग्राउंड की जो सच्चाई है उसमें एक चीज़ साफ है कि ये जो झगड़ा हुआ था ये तिरंगे को लेकर नहीं हुआ था, ये दो लोगों के बीच के सामान्य जो मोहल्ले में झगड़ा होता है जिसको एक कम्युनल रंग दिया गया था क्योंकि तिरंगा तो हाँ
हम्म, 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 वो, वो हमें नहीं मालूम,
वो
हम्म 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 हाँ।
वो हमें नहीं मालूम क्योंकि क्यों, क्यों वो बाइक रैली मुसलमान कॉलोनी से अंदर घुसी। हो सकता है आक्रोश में, जोश में हो। हाँ, संघ के जो वर्कर्स हैं कि हमारी सरकार है, हम इसके अंदर से जाकर भड़का कर धमकी देकर आएंगे, ये हो सकता है एक वो स्पॉन्टेनियस हो, लेकिन जिस तर, वो हो सकता है, मगर ये भी हो सकता है कि स्पॉन्टेनियस ना हो, क्योंकि जिस तरीके से दंगा चार दिनों तक फैला रहा उसमें तो किसी आदमी ने भी, इंक्लूडिंग हिंदूज ने नहीं कहा कि, आ, कि ये इस तरीके से पुलिस के सामने, बल्कि हमने अकरम जो कि बाहर से आ रहे थे, लखीमपुर खीरी के रहने वाले थे और वो वहाँ पे Kasganj में फंस गए, अलीगढ़ जा रहे थे, उनका, उनका, उनकी टाटा सफारी तोड़ी गई, वो, वो दरखास्त करते रहे, रहम की भीख मांगते रहे, फिर भी उनकी एक आंख फूट गई उस वायलेंस में।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म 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 फूट गई।
और वहाँ से पुलिस स्टेशन सिर्फ सौ मीटर दूर था, और वहाँ पर जब वो, उन्होंने ये भी कहा कि वो किसी तरीके से वहाँ से भागकर जब निकले तो वहाँ पुलिस स्टेशन पे गए कि मुझे यहाँ पे वो लोग पीछे में दंगा कर रहे हैं, लेकिन वो आप जाकर उनको पकड़िए और मुझे हॉस्पिटल ले जाइए।
हम्म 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 हम्म
तो जो लोअर कांस्टेबल, जो लोअर रैंक के जो पुलिस वाले थे, तो बोले आज तुम्हारी कोई मदद नहीं होगी, ये ऑन रिकॉर्ड उन्होंने हमें कहा है।
अच्छा। अच्छा।
फिर उसके बाद लेकिन कोई, उन्होंने ये भी कहा कि कोई बड़ा अफसर आया और उनको बोला कि अरे ये सब बकवास है, इनको आप जाकर अस्पताल ले जाओ।
हम्म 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 हम्म
और उन्होंने खुद ड्राइव करके एक पुलिस वाले ने एक मिशनरी हॉस्पिटल में उनको भर्ती करवाया Kasganj में, फिर उनको अलीगढ़ लेके आया गया।
अच्छा। हम्म
ये ऑन रिकॉर्ड उन्होंने कहा है। तो इस तरीके से जब पब्लिक के बीच में एक इनसिक्योरिटी है, हिंदू भी ये कह रहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन का फेलियर है, जो भी हिंदू, जो शांति प्र-, प्रिय हिंदू है, जो पॉलिटिकल इस तरीके से जुड़ा हुआ नहीं है किसी विंग से, वो भी ये कह रहा है कि हमें शांति चाहिए, इस तरीके से हमें नहीं रहना है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि आप ये समझने की कोशिश कीजिए कि ये बहुत ही छोटा कस्बा है, यहाँ पे आप अगर एक सड़क से चलेंगे तो आपको हिंदू मुसलमान दोनों दिखेंगे, और आप कब तक इस तरीके से एक हिंदू और मुसलमान को देखकर डिस्ट्रस्ट और एक एनिमिटी की भावना रखेंगे?
हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
दुश्मनी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सबके बिजनेसेस एक साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इसीलिए अगर ये बिजनेस, अगर बिजनेसेस में सारा हिंदू वर्चस्व हो जाए तो मुसलमान की जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
तो ये जो सोशल रिफ्लेक्शन हो रहा है ये भाजपा के इलेक्टोरल कैंपेन में भी दिख रहा था।
हम्म।
भाजपा ने एक भी टिकट मुसलमानों को नहीं दिया, ये उन्होंने क्लियर कर दिया कि ये जो चौदह परसेंट मुसलमान है हमें नहीं चाहिए, हमें हिंदू कंसोलिडेट करना है।
नहीं दिया। नहीं चाहिए।
यूपी के चुनाव में ये दिख गया था हमें, हिंदू कंसो एक बार हिंदू अक्रॉस कास्ट, यादव खत्म, यादव अपनी राइट्स के बारे में बोलना छोड़ दे, जाट अपने किसान के मुद्दे बोलना छोड़ दे, तो ये हिंदू इस हिंदू राष्ट्र के नारे के अंदर अगर आ जाएंगे तो मुसलमानों की ज़रूरत ही नहीं है।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
तो ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है इनका, जो कि शॉर्ट टर्म में इस तरीके से दिख रहा है, और ये सभी को समझने की मेरे हिसाब से ज़रूरत है।
हम्म। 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 बहुत बहुत धन्यवाद अजय, धन्यवाद महताब। इन सभी ग्राउंड रिपोर्ट जो महताब और अजय ने सामने लाई है, इससे ये चीज़ साबित होती है कि ये जो दोनों तरफ के लोग तिरंगा फहरा रहे थे और कुछ के हाथ में भगवा भी थे, और इस तरह और इन सभी चीज़ में एक चीज़ साफ है कि पुलिस हो चाहे नेता हो, उन्होंने अपना काम किया ना किया हो, लेकिन ये बात साबित होती है कि मीडिया ने अपना काम ठीक से नहीं किया है और मीडिया ने तमाम ऐसे अफवाहें और इस तरीके की चीज़ों को उड़ाया सोशल मीडिया पर और टेलीविज़न पर, जिसके तहत लोगों में और आक्रोश पैदा हुआ। हम Kasganj को लेकर और भी तथ्य आपके सामने लाते रहेंगे। तो वायर हिंदी से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं प्रशांत, नमस्कार।